नमस्कार, इस संकट की घड़ी में एक बार मैं पुनः आपसे रूबरू हो रहा हूँ। आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, ईश्वर से मेरी ऐसी प्रार्थना है। आप सभी लोग कैसे हैं, एक कमेंट के द्वारा जरूर बताएँ। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि मैंने एक वैकल्पिक व्यवस्था की है, जब तक ये कठिन समय चल रहा है किसी न किसी तरीके से आपसे रूबरू होता रहूंगा इस संकट की घड़ी में। तो मैं आपसे रूबरू हूं और आप सभी लोगों के स्वस्थ होने की कामना करता हूं। उम्मीद है कि आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। जैसे कि ये समय है, ये समय एकजुटता का है, ये जब समय सहयोग का है। हम देख रहे हैं कि हमारे देश के सामने एक गंभीर संकट आया हुआ है और पूरी मानव सभ्यता खतरे में पड़ गई है। सरकार द्वारा, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे वो केंद्र सरकार द्वारा, आप कहीं भी हो, किसी भी प्रदेश में हो, सरकार द्वारा जो भी आपको गाइडलाइंस दी जा रही हैं, जो भी आपको सुझाव दिए जा रहे हैं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि पूर्ण तरह से आप उनका पालन करें। आप सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन करें, आप लॉकडाउन का पूरा पालन करें, आप घर में ही रहें। अगर हम घर में रहेंगे तो निश्चित रूप से हम जीत जाएंगे। आप डर जाइए, जैसे कहते नहीं कि हम नहीं डरते, यहाँ पर डरने की जरूरत है, क्योंकि अगर हम डर जाएंगे तो हम जीत जाएंगे। हम छोटी-छोटी गलतियों से, छोटे-छोटे प्रयासों से, या हम कुछ ऐसे प्रयास करते हैं जो हमें नहीं करने चाहिए, जिससे हम इस कोरोना रूपी संकट को मोल ले रहे हैं और गलती से अब ये देखिए कम्युनिटी स्प्रेड की अवस्था में आ गया है। तो मेरा आप सभी लोगों से निवेदन है कि जहां पर आप लोग हैं सुरक्षित रहें, घर में रहें। आज मैं रीजनिंग के एक महत्वपूर्ण टॉपिक की शुरुआत करने चल रहा हूं, जिसका नाम है Inequality. आप में से जो भी लोग UPSI, CSAT, BEO, RO, ARO, SSC और बैंक की तैयारी करते हैं, उन लोगों का कई बार मेरे पास मैसेज आया कि सर Inequality एक ऐसा टॉपिक है कोई जल्दी पढ़ाता नहीं है और बहुत कठिन लगता है, क्योंकि इसको हल करने में बहुत देर लगती है। तो कोई ऐसा तरीका हो कि Inequality आप पढ़ा दीजिए तो हम सब लोगों को तैयार हो जाए। तो मैंने सोचा क्यों ना इस महत्वपूर्ण समय का उपयोग Inequality को पढ़ने में किया जाए। तो मैं Inequality की आज से शुरुआत करता हूं। जो भी लोग यूपीएसआई के हैं, आरओ एआरओ के हैं, बीईओ के हैं और UPPCS में सीसेट के इसके लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, तो आप सभी लोग इसको देखिए। बैंक पीओ के जो भी लोग हैं जो बैंक क्लर्क की तैयारी करते हैं, पांच प्रश्न इसके लगातार बैंक पीओ बैंक क्लर्क के हर पेपर में आते हैं और अभी एसएससी ने भी इसको पूछना प्रारंभ कर दिया है। तो एक ऐसा टॉपिक है कि जल्दी आपको मिलता नहीं है, किताबों में इसके सवाल बहुत बड़े-बड़े लगाए गए हैं, आपको समझ में नहीं आते। मैं कोशिश करूंगा कि पांच से सात सेकंड में इसका सारा सवाल हल हो जाए आपसे, और आपको इसमें आज के बाद ना तो आपका कोई प्रश्न गलत हो और स्कोर करने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो इसी प्रयास के साथ मैं Inequality को आज से प्रारंभ कर रहा हूं। Inequality प्रारंभ करने से पहले मैं आप सभी लोगों से निवेदन करूंगा, एक कमेंट के द्वारा ये जरूर बताएं कि आप कहां से हमें देख रहे हैं और क्या आप और आपके परिवारजन स्वस्थ हैं। Target with Alok online institute सभी आप सभी लोगों के और आपके परिवारजनों के स्वस्थ होने की ईश्वर से लगातार प्रार्थना करता है। आप हम लोगों के परम स्नेही हैं, आपसे ही हमारा संस्थान है। आप जहां पे भी रहें स्वस्थ रहें, ऐसी हमारी ईश्वर से कामना है।
Inequality को अगर हम लोग देखें तो हम इसको दो भाग में बांट के पढ़ना है। पहले भाग में हम इसके बेसिक्स के बारे में आपसे बात करेंगे और दूसरे भाग में हम इसके प्रश्नोत्तर को हल करेंगे। लगभग लगभग अगर हम लोग देखें तो आधे आधे घंटे के अगर तीन वीडियो हम लोग इसमें कर लें तो डेढ़ घंटे में हम पूरा Inequality बहुत अच्छे से तैयार कर लेंगे। आज की जो Inequality की चर्चा हमारी आपसे, ये चर्चा बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रश्न उत्तर या सवाल लगाना उसी को आएगा जो आज के वीडियो को अच्छे से देखेगा और जितनी बातें मेरे द्वारा आप सभी लोगों को बताई जा रही हैं उन सभी बातों को एक व्हाइट पेपर पर पेन डाउन करिए। आज मैं आपको पांच छह कंडीशंस बहुत आसानी से बताऊंगा और उन्हीं छह कंडीशंस पर आपका पूरा टेबुलेशन और पूरे Inequality की प्रॉब्लम सॉल्व है। और कल मैं आपको बैंक पीओ से लेके आईएएस तक के सवाल और यूपीएसआई में पिछले साल जो भी सवाल आपके Inequality के पूछे गए थे वो मैं सभी सवाल आपको क्लियर कर दूंगा। आप बहुत आसानी से लगा सकते हैं। तो आइए इस टॉपिक की शुरुआत करते हैं। तो इस टॉपिक को हम लोग कहते हैं, अगर हम लोग देखें तो इस टॉपिक को हम लोग कहते हैं Inequality, है ना। हिंदी में हम इसको कहेंगे असमानताएं। असमानताएं असमानताएं जो होती हैं वो तीन तरह के चिन्हों पर आधारित होती हैं। टोटल यदि हम लोग देखें तो ये तीन जो होते हैं स्वतंत्र चिन्ह होते हैं। चिन्ह तो पांच होते हैं, मतलब प्रतीक आपके पांच होते हैं, तीन स्वतंत्र प्रतीक होते हैं और दो प्रतीक आपके ऐसे होते हैं जो इन तीन स्वतंत्र प्रतीकों से मिलकर बनते हैं। तो यदि हम इन पांच प्रतीकों को देखें तो इन पांच प्रतीकों पर ही पूरी आपकी असमानता या Inequality आपकी बेस्ड होती है। आइए कैसे हमें इन प्रतीकों के बारे में जानना और कैसे हमें इन प्रतीकों का यूज करना है इसके बारे में हम बात करते हैं। बहुत आराम से मैं आपको बताऊंगा और आप बहुत आराम से इन चीजों को धीरे-धीरे क्लियर करते चलेंगे। आज मैं आपको जितनी कंडीशंस चार पांच बता रहा हूं, मेरा आपसे निवेदन है उसको एक व्हाइट पेपर पर अगर आज आप लिख लेंगे तो कल से आपको कोई भी सवाल लगाने में कोई भी समस्या नहीं होगी। आइए बात करते हैं इन चिन्हों को हमें कैसे देखना है। इन प्रतीकों के बारे में यदि हम लोग बात करें, जैसे मान लीजिए एक प्रतीक मैंने ये लिखा, एक प्रतीक मैंने ये लिखा और एक प्रतीक मैंने ये लिखा। जब तक हम किसी प्रतीक के सामने कंटेंट नहीं लिखते हम नहीं बता सकते कि वो ग्रेटर है कि लेसर है, मतलब वो बड़ा है या छोटा है। बराबर का प्रतीक तो सामने से स्पष्ट दिखता है कि वो बराबर का प्रतीक है, लेकिन जब तक हम किसी प्रतीक के आगे उसका कंटेंट को नहीं लिखते तब तक हम बड़े और छोटे का बोध नहीं कर सकते। जैसे यदि हम यहाँ पे देखें तो अगर मैं यहाँ पे लिख दूं ये ए है और ये बी है, तो अब इसके रिजल्टेंट के बारे में हम आराम से क्या कर सकते हैं, चीजों को क्लियर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जिसकी तरफ, देखिए हम इसको कहते हैं माउथ, मुंह, हिंदी में क्या कहते हैं मुंह, तो जिसकी तरफ मुंह ओपन होता है वो बड़ा होता है, ग्रेटर, और जिसकी तरफ मुंह बंद होता है या क्लोज होता है वो क्या होता है, लेसर। तो यहां पर हम आराम से कह सकते हैं, क्या बताओ, बी बड़ा है ए से, क्या कह सकते हैं, बी बड़ा है ए से, ए से।
अब यहां पर मान लीजिए हम लिख दें ए और बी, तो अब हम यहां पे कह सकते हैं ए बराबर है बराबर है बी के, बिल्कुल बेसिक से चलते हैं। और यहां पे अगर मैं ए लिख दूं और यहां पे मैं बी लिख दूं तो यहां पे मैं लिखूंगा बी छोटा है, बी छोटा है किससे, ए से, बी छोटा है ए से। तीन तरह की कंडीशंस यहां पर आपने देखी, जिसकी तरफ मुंह खुला है वो बड़ा है, बी बड़ा है ए से, इसका मतलब एक ए भी है कि ए छोटा है बी से। भाई बी बड़ा है ए से तो ए छोटा है बी से, ए और बी बराबर है। यहां पर बी छोटा है ए से, इसका मतलब है ए की तरफ मुख खुला है तो इसका एक मतलब ये भी हो गया ए बड़ा है किससे, बी से। अब हमें देखिए तीन तरह की कंडीशंस हमें मिलती हैं। निष्कर्ष के रूप में हमें बस इतना समझना है कि यदि किसी में एक कंडीशन सही हो गई तो फिर दो कंडीशंस कभी भी सही नहीं हो सकती। जैसे मान लीजिए ऊपर अगर ये सिद्ध हो गया है, इसको अगर हम एक स्टेटमेंट मान लें, कथन मान लें, और इस स्टेटमेंट में ये सिद्ध हो गया है कि बी बड़ा है ए से, तो फिर कभी भी इस स्टेटमेंट में ए बड़ा है बी से और ए बराबर है बी से, ये सही नहीं हो सकता, ये हमेशा गलत होगा। अगर स्टेटमेंट में एक निष्कर्ष पूर्ण रूप से सत्य घोषित हो चुका है तो उसके साथ आने वाले जो दोनों ही निष्कर्ष होते हैं वो सर्वथा असत्य होते हैं, वो कभी भी सत्य नहीं हो सकते। अगर यहाँ पे क्लियर कर दिया गया आपको कि बी बड़ा है ए से, तो यहाँ पर ए बड़ा है बी से, अब ये स्टेटमेंट में कभी भी सही नहीं हो सकता, और ए बराबर है बी से, ए भी इस स्टेटमेंट में कभी भी सही नहीं होगा। अगर मैंने इस स्टेटमेंट में आपसे कह दिया कि ए बराबर है बी से, तो अब आप लोग बताइए यहाँ पे क्या क्या सही नहीं होगा। तो यहाँ पे ना तो ये सही हो सकता है कि ए बड़ा है बी से, और ना ही ये सही होगा कि बी बड़ा है ए से, क्योंकि दोनों का मान एक दूसरे से बराबर है और ये पहले ही स्पष्ट हो चुका है, अतः ये भी गलत होगा और ये भी गलत होगा। यदि हम यहाँ पे कहें ए, हाँ बी छोटा है ए से, इसका मतलब क्या हो गया, ए बड़ा है बी से, तो अब यहां पर दो हमारे स्टेटमेंट बिल्कुल कभी भी सही नहीं होंगे। बताओ कौन कौन से। एक तो हमारा ये सही नहीं होगा कि बी बड़ा है ए से और ए बराबर है बी के, ये दोनों ही स्टेटमेंट हमारे यहाँ पे क्या होंगे, गलत होंगे। तो पहली बात तो हमें यहाँ पे ये जाननी है कि स्टेटमेंट में इन तीन चिन्हों में से निश्चित रूप से अगर कोई एक चिन्ह सही हो जाता है तो इसके साथ वाले जो दोनों रिजल्टेंट होते हैं वो कभी भी सही नहीं होते।
अगर बी बड़ा हो गया है ए से तो ना तो अब ए बी से बड़ा हो सकता है और ना ही ए बी के बराबर हो सकता है। अगर ए और बी के मान बराबर हो गए हैं तो ना तो अब ए बी से बड़ा हो सकता है, ना ही बी ए से बड़ा होगा। और अगर ए बड़ा है बी से तो ना ही अब बी बड़ा हो सकता है ए से, ना तो ए बराबर हो सकता है बी से। बहुत आसान तरीके से आप ऐसे समझ लीजिए, ये बड़ा है, मैंने इसकी वैल्यू लिख दी 25 और इसकी वैल्यू लिख दी 20। अगर ये सिद्ध हो चुका है कि 25 बड़ा है 20 से इस स्टेटमेंट में, तो अब कभी भी 20 बड़ा नहीं हो पाएगा 25 से, सही नहीं हो पाएगा, और दूसरा कभी भी 20 बराबर नहीं हो पाएगा किसके बताओ, 25 के, ना तो ये सही हो पाएगा। अगर हम आंकिक मान के तौर पर भी देखें तो भी ये बात सत्य है कि जो रिजल्टेंट एक बार सही हो जाता है उसके साथ वाले जो रिजल्टेंट होते हैं फिर वो कभी भी सही नहीं होते। तो तीन जो बहुत बुनियादी बातें हमें इसमें याद रखनी है आपकी Inequality में, वो हमारी पहले ये है। उम्मीद है कि यहां तक की चीज आपको क्लियर हो चुकी होगी। अब आगे बात करते हैं, ठीक है। अब इससे आगे जब हम चलते हैं, सपोज करिए, तो यहां पे मैंने जैसे कोई भी एक स्टेटमेंट पूरा लिखा, मैंने मैंने लिखा ए बी और सी, क्लियर। और यहां पर इस स्टेटमेंट के साथ मैंने नीचे दो निष्कर्ष लिखे। ये मैं चौथी कंडीशन पर बात कर रहा हूं, तीन कंडीशन में आपको बता चुका हूं बहुत आसानी से। यहां पर मैंने आपको निष्कर्ष दिए तीन, है ना। यहां पर मैंने लिखा इस निष्कर्ष में कि बी बड़ा है ए से, आसानी से समझिए। दूसरे निष्कर्ष में मैंने लिखा ए छोटा है सी से, और तीसरे निष्कर्ष में मैंने लिखा कि बी छोटा है सी से। अब इन तीनों ही निष्कर्षों को हमें यहां पर क्या करना है, जांचना है। तो इन तीनों ही निष्कर्षों को जब हम यहां पर जांचेंगे तो यहां पर आप समझ लीजिए, देखिए यहां पर हमने ए की वैल्यू को मान लिया 20। अब बी ए से बड़ा है तो कुछ ना कुछ वैल्यू तो हमें देनी ही है, थोड़ा भी बड़ा होगा। हमने एक आंकिक मान में मान लिया 25 और ये हमने यहां पे मान लिया 30। ऐसे हमने यहां पे लिख लिया। अब मैंने आपसे यहां पे कहा बी बड़ा है ए से, हम आंकिक मान को हमेशा नहीं रख सकते, लेकिन हम बेसिक को आंकिक मान को रख के क्लियर कर सकते हैं। तो बी बड़ा है अगर ए से, तो आपने कहा यहाँ पे हम मान 25 रख सकते हैं और यहाँ पे हम ए का मान कितना रख सकते हैं 20। तो आपने कहा निश्चित रूप से 25 20 से बड़ा है और ये क्या होगा, सही होगा, और ये कथन आपका सही है। अब हम लोगों ने कहा कि ए की वैल्यू कितनी थी, तो आपने कहा 20, और सी की वैल्यू कितनी थी 30। तो आपने कहा सी बड़ा है ए से, इस स्टेटमेंट से ये बात भी सही हो रही है। और बी की वैल्यू कितनी थी बताओ 25, और सी की वैल्यू यहां पे कितनी थी बताओ 30। तो आपने कहा 30 बड़ा है बी 25 से और ए भी सही है। तो आपने कहा दिए हुए कथन के आधार पर जो नीचे तीनों ही निष्कर्ष दिए गए थे, ये तीनों ही निष्कर्ष बिल्कुल क्या है बताइए, सत्य है, इनमें कोई भी दिक्कत नहीं है।
तो बार-बार हम यहाँ पर इस आंकिक मान के कॉन्सेप्ट को नहीं ले सकते। यहाँ पर हमें एक चीज देखनी है, चिन्हों का समान होना और असमान होना, जहाँ से पूरा Inequality आपका ट्रेवल करता है। कैसे देखिए, जैसे हमें देखना था बी और ए के बीच में, तो ये तो हमें साफ-साफ दिख रहा था कि बी और ए का रिलेशन ये है, तो यहाँ से हमें इस स्टेटमेंट में ये चीज मिल गई, ये सीधे सही हो गया। अब हमें ए से लेकर सी तक की जर्नी में चलना था, तो ए से लेकर सी तक की जर्नी में निष्कर्ष में हमें एक ऐसा चिन्ह चाहिए था जिसका मुख सी की तरफ खुला हो और ए की तरफ बंद हो। हमें बस इतना ही देखना है कि ए से लेकर सी तक की जर्नी में हमें एक ऐसा सिंबल चाहिए था जिसका मुख सी की तरफ खुला हो और ए की तरफ बंद हो। तो ए से लेकर सी तक की जर्नी में देखिए वो सिंबल हमें दोनों तरफ क्या मिला, कॉमन मिला। अगर एक सिंबल कॉमन है तो इसको हम कहते हैं प्रतीक का समान होना, है ना। तो जो हमें निष्कर्ष में चाहिए, यदि वो उस, उस टर्म से लेके उस टर्म तक की जर्नी में हमें कॉमन मिल जाता है तो हम क्या कहते हैं, निष्कर्ष समान है। और नहीं तो हम क्या कहते हैं कि प्रतीक क्या है बताओ, समान है। और यदि प्रतीक समान होता है तो निष्कर्ष हमेशा क्या होता है, सत्य होता है। तो यहाँ से एक बेसिक मैं आपका यहाँ पे निकाल रहा हूँ कि यदि प्रतीक समान हो तो निष्कर्ष क्या होते हैं, सत्य होते हैं। जैसे ए से लेके सी तक की जर्नी में जो प्रतीक हमें यहाँ पे चाहिए था वो प्रतीक बताइए क्या है, कॉमन है। और अगर ये प्रतीक कॉमन है ए से लेके सी तक की जर्नी में तो निष्कर्ष क्या होगा, सत्य होगा। अब हम आंकिक मान के हिसाब से नहीं देख पाएँगे, हमें सीधे देखना है। अगर हम बी और सी की बात करें तो यहाँ पर देखने की जरूरत नहीं है, बी और सी में ये बात सीधे सीधे दिख पा रही है तो इसलिए यहाँ पर कोई दिक्कत हमें नहीं होगी। अगर हम मान लीजिए इसी को एक बार और समझना चाहें तो हम सीधे सीधे इसको फिर समझ सकते हैं। कैसे, देखिए, चलिए एक और हम यहाँ पे लेते हैं प्रश्न। जैसे मैंने लिखा ए बी सी डी और ई, समान निष्कर्ष अगर हमें देखना है, अगर मैंने यहाँ पे लिख दिया बी छोटा है ई से, तो अब आप ये देख लीजिए कि बी से लेके ई तक की जर्नी हमें चलनी है और ये निष्कर्ष है, ये आपका कथन है। बी से लेके ई तक की जर्नी में हमें एक ऐसा सिंबल चाहिए जिसका मुख ई की तरफ खुला हो, जिसका मुख बी की तरफ बंद हो। तो आप आसानी से देख सकते हैं इस सिंबल को, इसका मुख ई की तरफ खुला है और बी की तरफ बंद है, और बी से लेके ई तक की जर्नी में ये निष्कर्ष क्या है बताइए, समान है। देखिए यहाँ पे भी ये निष्कर्ष है, यहाँ पे भी ये निष्कर्ष है और यहाँ पे भी ये निष्कर्ष है। और अगर निष्कर्ष यहाँ पर समान हो, अगर निष्कर्ष यहाँ पे प्रतीक देखिए, प्रतीक अगर यहाँ पर समान हो तो निष्कर्ष क्या होते हैं बताइए, सत्य होते हैं। तो ये निष्कर्ष क्या हो जाएगा आपका, सत्य हो जाएगा। क्लियर। अगर प्रतीक समान हो तो निष्कर्ष क्या होंगे, सत्य होंगे। यहीं पर मान लीजिए मैं आपसे पूछ लूँ कि डी बड़ा है ए से। क्या पूछा हमने? डी बड़ा है ए से। अब आप देखिए कि आपको ए से लेके डी तक की जर्नी में ट्रेवल करना है। कहां चलना है? ए से लेके डी तक की जर्नी में ट्रेवल करना है। तो आप ए से लेके डी तक देखिए, आपको एक ऐसा सिंबल चाहिए जिसका मुख डी की तरफ खुला हो और ए की तरफ बंद हो। कैसा चाहिए? डी की तरफ खुला हो और ए की तरफ बंद हो। तो आप गौर से देखिए, ए से लेके डी तक की जर्नी में जो सिंबल आपको चाहिए वो सिंबल क्या है? कॉमन है। इसका मतलब अगर सिंबल कॉमन है तो निष्कर्ष क्या होगा? सत्य होगा। तो पहला कॉन्सेप्ट जो यहां से हम लोगों ने लिया वो हमारा कॉन्सेप्ट क्या हुआ कि यदि प्रतीक समान हो, क्या है भैया? यदि प्रतीक समान हो, यदि प्रतीक समान हो तो निष्कर्ष कैसे होते हैं बताइए? तो निष्कर्ष सत्य होते हैं, सत्य होते हैं। यदि प्रतीक समान हो तो निष्कर्ष कैसे होते हैं बताइए? सत्य होते हैं। क्लियर हुई बात? फिर चलिए, ये पहली कंडीशन हमने आपके लिए, यहाँ की चौथी कंडीशन है, क्योंकि इससे पहले हम लोग तीन कंडीशन को आराम से डिस्कस कर चुके हैं। अब एक और कंडीशन पे हम लोग यहाँ पे चलते हैं। क्लियर? आइए देखिए, अब मान लीजिए हमेशा तो ऐसे होगा नहीं, जैसे मान लीजिए मैंने लिखा P Q R S T, है ना, और यहां पर मैंने ऐसे लिख दिया P Q R S T. अब यहां पर मैंने दो आपको अलग-अलग तरीके से निष्कर्ष दिए। पहला निष्कर्ष मैंने आपको दिया यहां पर कि P छोटा है R से, और दूसरा निष्कर्ष मैंने आपको दिया Q छोटा है T से, है ना। अब यहां पर हमें एक और कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, धीरे-धीरे हम इसमें वेरिएशन लाते हैं। अब कॉन्सेप्ट हमारा ये है कि पहले वाले अगर हम निष्कर्ष को देखें तो ये तो हमारा कथन हो गया, पांचवा बेसिक मैं क्लियर कर रहा हूं आपका, ये हमारा यहाँ पे कथन हो गया। अब P से लेके R तक की जर्नी में अगर हमें ट्रेवल करना है तो P से लेके R तक की जर्नी में हम आसानी से ट्रेवल कर सकते हैं, और निष्कर्ष के हिसाब से हमें एक ऐसा सिंबल चाहिए जिसका मुख R की तरफ खुला हो और P की तरफ बंद हो। क्या चाहिए बताओ? जिसका मुख R की तरफ खुला हो, P की तरफ बंद हो। तो आप सभी लोग उत्तर करिए, क्या जो सिंबल आपको चाहिए वो सिंबल कॉमन है कि नहीं है? आप कहेंगे बिल्कुल कॉमन है। तो अगर सिम प्रतीक समान है तो बताओ निष्कर्ष क्या होता है? सत्य होता है। इनके बीच का प्रतीक समान है तो निष्कर्ष क्या होगा बताइए? सत्य होगा। अब यहाँ पे है Q और T। अब गौर से आप देखिए, Q से लेके T तक की जर्नी में हमें चलना है, क्लियर? और हमें एक ऐसा सिंबल चाहिए जिसका मुख T की तरफ खुला हो, Q की तरफ बंद हो। अब गौर से देखिए, यहां तक तो ये बात सही थी, लेकिन यहां पर ये प्रतीक असमान हो गए, एक दूसरे के अपोजिट हो गए।
तो यहाँ पर प्रतीक समान नहीं है, क्योंकि अगर प्रतीक समान होते, देखिए Q से लेके हमें किसकी जर्नी करनी है, T की, और Q से लेके T की जर्नी में जब हम चल रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर प्रतीक समान नहीं है, यहाँ पर प्रतीक असमान है, देखिए अपोजिट हो गए। तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्रतीक कैसे है, असमान है। तो दूसरी चीज यहाँ पर आपको क्लियर करनी है, अगर प्रतीक असमान है तो निष्कर्ष हमेशा क्या होते हैं, असत्य होते हैं। तो ये आपका दूसरा बेसिक क्या हुआ कि अगर प्रतीक असमान है तो बताओ क्या होगा, निष्कर्ष कैसे होते हैं, तो आप कहेंगे निष्कर्ष असत्य होते हैं। अगर प्रतीक असमान है तो निष्कर्ष कैसे होते हैं, असत्य होते हैं। तो अगर प्रतीक समान है तो निष्कर्ष कैसे होते हैं, सत्य होते हैं। और अगर प्रतीक असमान हो गए यहाँ पे तो निष्कर्ष कैसे होंगे बताइए, असत्य हो जाएँगे, जैसे कि आपने यहाँ पे क्लियर किया। क्लियर हुई बात? अब चलिए फिर एक कंडीशंस पे चलते हैं। क्लियर? जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैंने लिखा एक चिन्ह होता है, जैसे मैंने लिखा P is Q is greater than और इक्वल टू P, मतलब एग्जामिनर ने अगर ये बात लिखी है तो इसका मतलब ये है कि एग्जामिनर यहाँ पर कंफर्म नहीं है कि Q P से बड़ा है या Q P के बराबर है, क्योंकि इसमें से दो बातें निकलती हैं। पहली बात तो क्या निकलती है कि हो सकता है कि Q P से बड़ा हो, और दूसरी बात क्या निकल सकती है, हो सकता है P Q के बराबर हो। तो जब एग्जामिनर ही सही नहीं है, सत्य नहीं है, एग्जामिनर को ही ये बोध नहीं है, और दोनों यहाँ पे चिन्ह हैं और दोनों ही चिन्ह दिए गए हैं, तो देखिए हो सकता है कि इसका मान 20 हो और इसका मान 20 हो, और हो सकता है कि इसका मान 20 हो और इसका मान 25 हो, क्योंकि चिन्ह के हिसाब से दोनों ही कंडीशन हमारी यहाँ पर सेट होती है। तो कभी भी अगर ऐसी स्थिति आती है और हम इसको निष्कर्ष एक मान लेते हैं, निष्कर्ष दो मान लेते हैं, तो कभी भी ये दोनों ही एक साथ सही नहीं हो सकते, क्योंकि पूरी कंडीशन है कि हम इसको भी सही करेंगे और इसको भी सही करेंगे, क्योंकि हमारे पास कोई भी ऐसी बात नहीं है इस स्टेटमेंट में कि हम इसको गलत कर सकें या इसको, लेकिन दोनों भी एक साथ सही नहीं हो सकते, क्योंकि या तो मान बीस ही होगा और या तो मान 25 ही होगा। तो यहाँ पर हमें लिखना होता है या तो, या तो ए सही है या बी सही है, मतलब इधर ए और बी, या तो निष्कर्ष एक सही है या तो निष्कर्ष दो सही है। तो इस कंडीशन को ही हम कहते हैं ईदर और, क्योंकि यहाँ पर दो तरीके के सिंबल ऐसे होते हैं, या हम लिखते हैं ए वाला सिंबल, ये स्वतंत्र सिंबल नहीं होते हैं और ये कभी भी शत प्रतिशत सही निष्कर्ष नहीं हो देते हैं। जब भी ऐसे सिंबल्स लगे हों तो निष्कर्ष इधर और में चले जाते हैं, लेकिन ऐसे सिंबल्स कभी भी दो कंटेंट के साथ एक साथ नहीं आते। जैसे मैं इससे अगर एक समीकरण बना के आपको समझाना चाहूं कैसे, जैसे मान लीजिए स्टेटमेंट में कोई चीज आ गई, जैसे मैंने लिखा P Q R S T. ध्यान दीजिएगा, P Q R S T हम लोगों ने एक स्टेटमेंट लिखा इस तरीके से, और मैंने यहां पर निष्कर्ष लिखा आपके लिए। चलिए, पहला निष्कर्ष यहां पर मैंने लिखा क्या, P और T। अब तो आप लोग समझ चुके होंगे। दूसरा निष्कर्ष मैंने लिखा P बराबर R, और तीसरा निष्कर्ष मैंने लिखा P S। गौर से देखिए, अब आपने कहा कि तीन तरीके के निष्कर्ष यहां पर दिए गए हैं और जिसका आप लोगों को यहां पे क्या करना है, देखना है। तो सबसे पहले आप P और T की जर्नी में जाइए। तो P से लेकर T तक की जर्नी में आप देखिए, यहां पर आपको एक सिंबल ऐसा चाहिए था जिसका मुख T की तरफ खुला हो। हम दोनों ही सिंबल को मान के चलेंगे, हम ये निश्चित नहीं कर सकते कि वास्तव में कौन सा सिंबल है। तो ये सिंबल यहाँ पे भी है, ये सिंबल यहाँ पे भी है, ये सिंबल यहाँ पे भी है और ये सिंबल यहाँ पे भी है। P से लेकर T तक की जर्नी में ये सिंबल कॉमन है, और अगर P से लेकर T तक की जर्नी में ये सिंगल समान है तो बताओ ये निष्कर्ष क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा। क्योंकि जैसे ही प्रतीक समान होते हैं निष्कर्ष क्या होते हैं बताओ, सत्य होते हैं। अब हम लोगों ने लिखा P बराबर R, क्या लिखा बताओ, P बराबर R। अब P से लेके R तक की जर्नी में आप जाइए तो जो बराबर का चिन्ह है वो भी बताओ P से लेके R तक की जर्नी में क्या है बताओ, कॉमन है। और अगर ये चिन्ह कॉमन है तो हम कभी भी इसको गलत नहीं कर सकते, क्योंकि हमें गारंटी नहीं है कि ये चिन्ह है, या तो ये चिन्ह होगा या तो ये चिन्ह होगा। तो इस चिन्ह को भी हम झुटला नहीं सकते, क्योंकि 50% अगर इस चिन्ह के होने की बात है तो 50% इस चिन्ह के भी होने की बात है। तो P बराबर Q में बराबर का जो निशान है वो P से लेके R तक की जर्नी में ये भी क्या है बताओ, समान है, इसलिए ये निष्कर्ष भी क्या होगा बताइए, सत्य होगा। और तीसरा, S बड़ा है P से, P से लेके जब हम S तक की जर्नी में आते हैं तो ये देखिए बड़ा वाला जो सिंबल है तीनों, ये तीनों में कॉमन होता है, तो ये भी समान है, तो ये भी निष्कर्ष क्या होगा बताइए, सत्य होगा। तो कभी भी अगर डबल सिंबल आ जाते हैं, दो प्रतीक आ जाते हैं, तब भी उसमें हम ना तो किसी प्रतीक को हटा सकते हैं और ना किसी प्रतीक को बढ़ा सकते हैं। इसलिए जो भी प्रतीक उनके बीच में होते हैं उन प्रतीकों को निष्कर्ष के रूप में क्या माना जाता है, सत्य माना जाता है। क्योंकि 50% चांस एक प्रतीक के सही होने के होते हैं तो 50% चांस दूसरे प्रतीक के भी सही होने के होते हैं। तो हम उस निष्कर्ष को क्या मानते हैं, सत्य मानते हैं। अब यहीं पर मैं एक चीज और आपको क्लियर करना चाहूंगा, जहां पर सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है और बैंक पीओ में सबसे ज्यादा सवाल आपके यहीं से गलत होते हैं। मैं यहीं पर इसको कंपेयर करना चाहूंगा। यहीं पर देखिए, मैंने थोड़ा सा इस समीकरण में चेंज किया और मैंने लिखा P और क्यू और आर और एस और टी, है ना। थोड़ा सा चेंज कर लिया, क्या लिखा, P Q R S T. अब गौर से देखिए, तो यहां पर मैंने क्या लिखा था, यहां पर तो आपको मालूम है कि निष्कर्ष क्या है, समान है, और आपने इन तीनों को क्या कर लिया, सही कर लिया। अब यहां पर अगर मैं आपसे कहूं P बराबर है R के, जो मैंने यहां लिखा था वो मैंने यहां लिखा, क्लियर। फिर मैंने लिखा P छोटा है S से, क्लियर, और फिर मैंने लिखा P छोटा है T से। तीन चीजें देखिएगा। तो सबसे पहले तो देखो इसको चेक कर लो, P से लेके S तक की जर्नी में हम लोग देख रहे हैं कि सिंबल अनकॉमन हो गए हैं लगातार, और अगर सिंबल असमान है तो निष्कर्ष क्या होगा, असत्य होगा। आप इसको आराम से समझिए, सवाल बहुत आराम से क्लियर होगा आपको, क्लियर। P से लेकर T तक की जर्नी में भी आप देख रहे हैं कि निष्कर्ष देखिए असमान है, अब तो देखते ही क्लियर है, और जैसे ही निष्कर्ष असमान है तो ये क्या होगा, असत्य होगा, है ना, क्योंकि लगातार आप देखिए एक दूसरे को आंखें दिखा रहे हैं, एक दूसरे को पीठ दिखा रहे हैं, असमान है। अब बात आई केवल एक चीज की जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, और वो बात किसकी आई, P से लेके R तक की जर्नी में। तो आप कहेंगे P बराबर R है, तो आप कहेंगे बराबर का निशान यहां पर है और बराबर का निशान दोनों में कॉमन है, भले सिंबल अलग-अलग है तो ये सही होगा, लेकिन ये असत्य होगा। बस इसी चीज को आपको यहां पर समझना है, क्या समान प्रतीकों के साथ बराबर का चिन्ह सत्य निष्कर्ष देता है। ध्यान दीजिए क्या है, लिखना है आपको पेज पे, समान प्रतीकों के साथ बराबर का चिन्ह कब सत्य निष्कर्ष देता है, जब वो एक ही तरह के कॉमन सिंबल्स के साथ अप्लाई हो। समान प्रतीकों के साथ जो बराबर का आपका चिन्ह होता है, बराबर का चिन्ह वह सत्य निष्कर्ष देता है, वह सत्य निष्कर्ष देता है, क्लियर है। लेकिन असमान प्रतीकों के साथ, देखिए बराबर का चिन्ह यहां पर क्या है, असमान प्रतीकों के साथ है, तो आप यहां पर देखिए असमान प्रतीकों के साथ बराबर का चिन्ह हमेशा असत्य निष्कर्ष देता है। असमान प्रतीकों के साथ बराबर का चिन्ह हमेशा असत्य निष्कर्ष देता है और समान प्रतीकों के साथ बराबर का चिन्ह हमेशा सत्य निष्कर्ष देता है। बस इतनी सी चीज आपको यहाँ पे और क्लियर करनी है, क्लियर। और बस एक लास्ट बेसिक हमारा ये है, फिर मैं पांचों बेसिक को एक बार और रिवाइज करता हूं और फिर सवाल हमारे लिए आसान हो जाएंगे कि अगर हमने किसी समीकरण को ऐसे लिखा है आर आर R is less than W बराबर K is less than T और P। मान लीजिए हमने कोई समीकरण ऐसे लिखा है, तो जिन दो चिन्हों के बीच बराबर का निशान लगा होता है मेरे भाई ध्यान रखिएगा, उसको हम दो तरीके से लिख सकते हैं। या तो ये समीकरण ऐसे लिखा जा सकता है और जिन चिन्हों के बीच बराबर का निशान लगा होता है उन चिन्हों को बदलकर भी ये समीकरण लिखा जा सकता है, आर डब्ल्यू, है ना। अब हम इसके स्थान को बदल सकते हैं, के है ना बराबर क्या है बताओ डब्ल्यू, फिर ये क्या है टी और ये क्या है पी। तो हमें इतना याद रखना है कि जिन प्रतीकों के साथ बराबर का निशान होता है उन प्रतीकों के स्थान को आपस में इंटरचेंज कर दिया जाता है। तो या तो हम इस समीकरण को ऐसे लिख लें और या तो हम इस समीकरण को ऐसे लिख लें, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, है ना। तो यदि हम देखें तो यहाँ पर हम लोगों ने पाँच बेसिक आपके क्लियर किए। मैं एक बार आपको रिवाइज कर दूँ, यही पूरी Inequality की आपकी जान है। क्या अगर किसी कथन के साथ एक निष्कर्ष सही गया हो तो उस कथन के दोनों ही निष्कर्ष आपस में क्या हो जाते हैं, गलत हो जाते हैं, फिर सत्य, सत्य नहीं हो सकते। अगर बी बड़ा है ए से स्पष्ट हो चुका है तो उसी कथन में अब ए बी से बड़ा नहीं हो सकता और ए और बी के बराबर नहीं हो सकता। दूसरी बेसिक बात, अगर ए और बी के मान एक दूसरे के बराबर हो गए हैं तो अब ना तो ए बी से बड़ा हो सकता है और ना ही बी बड़ा हो सकता है ए से, क्योंकि पहले ही कथन में डिक्लेयर कर दिया गया है कि बराबर है। तीसरी कंडीशन, यदि यहाँ पर यह स्पष्ट कर दिया गया है कि ए बड़ा है बी से या बी छोटा है ए से, तो ना तो अब बी ए से बड़ा हो सकता है और ना ही ए और बी बराबर हो सकते हैं। एक तो एक बेसिक बात थी। दूसरी बात, फिर यहाँ से जब हम आगे बढ़े तो समान प्रतीकों के साथ हमेशा कंटेंट सत्य निष्कर्ष देता है और असमान प्रतीकों के साथ हमेशा कंटेंट असत्य निष्कर्ष देता है। अगर चिन्ह के बीच में आने वाले प्रतीक समान हो तो समान प्रतीकों के साथ सत्य निष्कर्ष और असमान प्रतीकों के साथ असत्य निष्कर्ष होता है। तीसरी बात यहीं पे हम लोगों ने समझाई, असमान प्रतीकों के साथ असत्य निष्कर्ष होता है। फिर हम लोगों ने क्या बोला, बराबर का जो चिन्ह है वो समान प्रतीकों के साथ तो सत्य निष्कर्ष देता है, लेकिन बराबर का जो चिन्ह है वो असमान प्रतीकों के साथ कभी भी सत्य निष्कर्ष नहीं देता, हमेशा असत्य निष्कर्ष देता है। और ये बराबर का चिन्ह सबसे ज्यादा परेशान आपको करेगा। हमेशा ध्यान रखिए, अगर बराबर का चिन्ह समान प्रतीकों के साथ है तो, तो वो सत्य निष्कर्ष देगा, लेकिन अगर बराबर का चिन्ह असमान प्रतीकों के साथ है तो कभी भी सत्य निष्कर्ष आपको नहीं देगा। और सबसे लास्ट बेसिक हम लोगों ने यहाँ पे क्लियर किया, क्या बताओ कि अगर दो चिन्ह, दो प्रतीक, दो कंटेंट के मध्य बराबर का चिन्ह लगा हो तो हम दोनों कंटेंट्स का स्थान आपस में क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं। अब देखिए, पहली बात, अगर समान प्रतीक हो तो निष्कर्ष क्या होगा? सत्य होगा। दूसरी बात, अगर असमान प्रतीक हो तो निष्कर्ष क्या होगा बताओ? असत्य होगा। तीसरी बात, बराबर का जो चिन्ह है वो समान प्रतीकों के साथ सत्य निष्कर्ष देता है। चौथी बात, बराबर का जो चिन्ह है वो असमान प्रतीकों के साथ असत्य निष्कर्ष देता है, जैसे मैंने आपको समझाया। और पांचवी बात, बराबर का चिन्ह जिन दो स्थानों के बीच में लगाया गया हो उन दोनों स्थानों का आपस में स्थान परिवर्तन कर दिया जाता है। हम इस समीकरण को ऐसे भी लिख सकते हैं और हम इस समीकरण को ऐसे भी लिख सकते हैं। अगर ये पांचों बेसिक्स आपके दिमाग में एकदम सेट हो गए हों तो मैं वादा करता हूं Inequality के सवालों में आपको कोई भी दिक्कत यहां पर नहीं होगी। आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोग मुझे देख रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। आप सभी लोग देखिए, दो तीन बातें मैं यहाँ पे आपसे फ्लुएंटली कहना चाहता हूं, फिर आगे बढ़ता हूं। संकट हमारे देश पर है, लेकिन एक चीज हमेशा याद रखिएगा, कहीं इस संकट में मानवता ना हार जाए। आपके आसपास जो भी गरीब हों, जो भी असहाय हों, मेरा आप सभी लोगों से विनम्र अनुरोध है कि मेरा आपको दिया हुआ सबसे अच्छा उपहार यही होगा कि आप उनमें से अगर एकाध दो लोगों की मदद करें। हम सबको ईश्वर ने इतना समर्थ बनाया है कि हम किसी को कम से कम एकाध टाइम का भोजन तो करा ही सकते हैं। तो मानवता जिंदा रहे, ये समय हमारे एकजुट होने का है, हमारे परस्पर एक दूसरे के सहयोग का है। कोशिश करिए पचास सौ रुपया अगर डायरेक्ट किसी को दे सके, या आपको लगे कि हमारे थोड़े से खाना देने से उसका पेट भर सकता है तो उसकी सहायता जरूर करें, बहुत जरूरी है। दूसरी बात, किसी भी कीमत पर कितनी भी बड़ी परिस्थिति हो, आपको किसी भी व्यक्ति के दो तीन मीटर के दायरे से दूर रहना है। क्योंकि आज की आपने जब रिपोर्ट्स पढ़ी होंगी तो आपने देखा होगा कि कोरोना जो, जो है, जिस व्यक्ति की ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है उस व्यक्ति के अंदर भी कोरोना के लक्षण पाए जा रहे हैं। आईसीएमआर की रिपोर्ट है, इसका मतलब है, इसको हम लोग कहते हैं कम्युनिटी स्प्रेड। गवर्नमेंट डिक्लेयर नहीं कर रही है वो अलग बात है, लेकिन 40% से अधिक मरीज ऐसे हैं जिन जिनकी ना तो कोई कभी ट्रेवल हिस्ट्री है और ना ही वो कभी ऐसे मरीजों के संपर्क में आए हैं जिनकी ट्रेवल हिस्ट्री हो। तो इसका मतलब ये हो गया कि अब आपके लिए खतरे ज़्यादा है, तो सोशल डिस्टेंसिंग का पूर्ण रूप से पालन करना है और अपने घर में रहना है। असहाय लोगों की मदद करनी है, जितना हो सके लोगों को जागरूक करना है। हम देश के सिपाही हैं। लगातार सोशल नेटवर्किंग साइट पर जितने लोग जुड़े हों, जितने जितने लोग आपसे संबंध हो, उनको लगातार आप लोग जागरूक करते रहिए। कोई भी बात हो तो आप मेरे फेसबुक के इनबॉक्स में मैसेज करिए, किसी को मदद की जरूरत हो आप डायरेक्ट मुझे कांटेक्ट करिए। इन कार्यों में मैं हमेशा सबसे आगे रहता हूँ। मैं, मैंने आपसे पहले भी कहा था, मेरा ये जीवन ही आप लोगों के लिए है। मैंने इस जीवन को ही आप लोगों को समर्पित करके रखा है। जीवन में कभी भी आपको मेरी जरूरत हो, आप बस एक बार मुझे पुकारिएगा, सबसे पहले मैं खड़ा हुआ वहां पे आपको मिलूंगा। तो आप आपके सोशल नेटवर्किंग साइट पर बहुत सारे लोग जुड़े हैं, देख लीजिए, वहां पर आप लोगों को जागरूक कर सकते हैं। और जो खराब पोस्ट है उनको आप शेयर ना करें, उनको आप स्प्रेड ना करें, ताकि ये मानवता जिंदा रहे। हम लोगों का जो सौहार्द, प्रेम, जो सहयोग की भावना है वो बिल्कुल सहयोग की भावना बनी रहे, वो जिंदा रहे। हम सभी लोग एक दूसरे से फिर से मिलेंगे, हम लोग फिर से हंसेंगे, एक बार फिर मुस्कुराने का समय आएगा, एक बार हम लोग फिर जब जबरदस्त तरीके से जीतेंगे और यह देश देश रहेगा, हम लोग हम रहेंगे। जितने कम से कम लोग इस नुकसान में जाएं, जितनी कम से कम क्षति हो उसको देखिए, गरीबी को मिटाइए, कम से कम खाना लोगों तक पहुंचाइए, पशुओं जीवों को तक खाना पहुंचाइए। बहुत सारे कुत्ते भूखे हैं क्योंकि जब खाना घर में अच्छे बनते थे तो उनको खाना मिल जाता था। जो आपको एक बिस्किट का पैकेट मिले आप उनको खिला दीजिए, क्योंकि आप जो ये सेवा कर रहे हैं इस सेवा का पुण्य आपको निश्चित मिलेगा। मैंने आपसे एक और अनुरोध पिछले रटलो वीडियो में किया था कि मैं आप सभी लोगों से फेसबुक से जुड़ना चाहता हूं, क्योंकि जब हम लोग फेसबुक से एक दूसरे से जुड़े होते हैं तो हम लोग कई तरह की बातें कर सकते हैं। वहां पे भी पढ़ाई लिखाई की बहुत सारी सामग्री मैं आपसे भेज सकता हूं। तो मैं हम लोगों के बीच का ये स्नेह और प्रगाढ़ हो, हम लोग एक परिवार की तरह जुड़ सकें, इसलिए मैं आप सभी लोगों से अनुरोध कर रहा हूं कि मैं आपसे फेसबुक पर जुड़ना चाहता हूं। आप लोग मुझे फेसबुक पर फॉलो करिए, क्योंकि मैं फ्रेंड रिक्वेस्ट स्वीकार नहीं कर सकता। और मैंने आपको इससे पहले भी अपनी आईडी दिखाई थी और मैं आज भी आपको अपनी आईडी आईडी दिखा रहा हूं यहाँ पर कि आप लोग फेसबुक पर यहाँ पर ये मेरी आईडी है और इस आईडी पर कई लोग मेरे नाम से दूसरी आईडी भी बनाए हुए हैं। इस आईडी पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, Ravi P Tiwari, ये आईडी आपको दिख रही है। इस आईडी पर आप मुझे फॉलो करिए और हम लोग एक नया एक परिवार बनाते हैं, एक दूसरे से जुड़ते हैं, ताकि जीवन में कभी आपके कोई समस्या हो, कोई प्रश्न आपके मन में हो, ऐसी कोई विषम परिस्थितियां अगर हमारे सामने आए तो कम से कम हो सकता है कल परसों में देश में मेडिकल इमरजेंसी लगे या कोई बहुत बड़ी घटना ऐसी घट जाए, तो कम से कम एक दूसरे का एक दूसरे से जुड़ा प्रेम स्नेह बना रहे, ताकि एक कनेक्टिविटी बन सके। अगर आपको कोई चीज़ की जरूरत है तो target with Alok online institute हम सभी लोग एक साथ एकजुट रहे और आपके साथ खड़े रहे। या कोई हमें निर्णय लेना हो तो हम वहां से स्प्रेड कर दें, या हमें कोई सीट आपको भेजनी हो तो मैं कह दूं मैसेंजर में आप उस सीट को ले लीजिए। तो आइए एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं ताकि एक और माध्यम मिले इस कनेक्टिविटी का। तो Ravi P Tiwari ये मेरी आईडी है, इस आईडी पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और बहुत आराम से आप इस पर मुझे फॉलो करिए। आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं और हम लोग यहाँ पर जुड़ सकते हैं। तो ये Inequality के बारे में एक बेसिक बात थी। अब बेसिक बात के बारे में बात जो अगला जो स्टेप हमारा आता है वो आता है हमारा टेबुलेशन का। अब इसके बाद बस इसकी एक सारणी बनाई जाती है आपसी समझ से, और सारणी बनाने के बाद हम लोग क्या करते हैं कि इसके प्रश्नों को हल करते हैं बहुत आराम से, है ना। तो तीन चरण में हम लोग प्रश्नों को हल करेंगे। पहले चरण में हम लोग प्रश्नों को हल करेंगे जो आपके यूपीएसआई में पूछे गए हैं और सीसेट में। दूसरे चरण में हम लोग प्रश्नों को हल करेंगे जो बैंक पीओ में पूछे गए हैं, और तीसरे चरण में हम प्रश्नों को हल करेंगे जो आपके आईएएस की परीक्षा में लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसका मतलब Inequality का आप कोई भी प्रश्न कल और परसों के बाद आपका बचना नहीं चाहिए। तो आज हमने आपसे इतनी बातें की। कल के वीडियो में जब मैं आपसे रूबरू होऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा कि इसकी टेबल कैसे बनाई जाती है और इसके प्रश्नों को हम लोगों को कैसे हल करना है। तो कल मैं टेबल बनाने के साथ प्रश्नों को हल करूंगा। जो सज्जन बाद में जुड़े हैं मुझसे, जो वीडियो शुरू होने के बाद, वो एक बार इस पूरे वीडियो को रिवाइज करके जरूर देखें, क्योंकि इसी वीडियो के बाद ही Inequality आपको समझ में आएगी। तो आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही, और मेरी आप सभी लोगों के लिए ढेरों शुभकामनाएं। आप लोग घर में रहें, स्वस्थ रहें, और मुझे बता दें कि आप स्वस्थ हैं। मैं सुनना चाहता हूं आपके से कि आप स्वस्थ हैं, तो एक बार जरूर लिखें। Target with Alok online institute की तरफ से आज के एपिसोड में इतना ही। मैं लगातार, चाहे कितनी भी मुश्किल हो, मैं प्रयास करूंगा कि मैं स्वस्थ रहूं, मैं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करूं, और जितने इस समय में जितना मैं आपके लिए कर सकूं, ज्यादा से ज्यादा आपके लिए करूं। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज की बात को समाप्त करता हूं। कल टेबुलेशन के साथ और सवालों के वीडियो के साथ फिर आपसे रूबरू होऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।